नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का solution with Rishabh YouTube channel में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में Sentence rearrangement से रिलेटेड एक Practice Set लिया है। इसको आप Para Jumbled sentences भी बोलते हैं और इसको आप पी क्यू आर एस भी बोलते हैं। तो इसमें मैंने 20 क्वेश्चन कवर किए हैं। आप लोगों को ज़रूर बताना कि आप लोगों ने 20 में से कितना स्कोर किया है। अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर किया करें अपने फ्रेंड्स में, क्योंकि आप वीडियो को लाइक और शेयर करते हैं तभी मुझे जो है न्यू वीडियो बनाने के लिए मोटिवेशन मिलता है। तो आप वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर किया करें। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो उसका फीडबैक आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर दिया करें और आपने कितना स्कोर किया है ये भी आप कमेंट बॉक्स में बताया करें। और इसका जो पीडीएफ है आपको टेलीग्राम के चैनल पे एक दो दिन बाद मिल जाएगा। तो टेलीग्राम का जो लिंक है वो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, तो आप सभी लोग जो है टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिएगा। और जो है आप चैनल को ज्वाइन भी कर सकते हैं, आपको सब्सक्राइब के बगल में ज्वाइन बटन भी आ रहा होगा, तो आप लोग जो है चैनल को ज्वाइन भी कर सकते हैं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। अगर चैनल पे पहले आप विजिट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहला जो क्वेश्चन है, question number 1, the capital necessary. P में जो दिया है the workers, Q में जो दिया है to start a business, R में दिया है कंट्रीब्यूटेड और वर्चर ऑफ ऑब्टेन्ड बाई दिया है एस में। तो आपको जो है इसमें पी क्यू आर एस को जो है अरेंज करना है। तो जो सेंटेंस अरेंज Rearrangement का जो है कोई रूल नहीं होता है, कोई इसमें ट्रिक नहीं लगानी होती है आपको। जो अभी तक आपने सीखा है बस उसको अप्लाई करना है। तो यहाँ पे आपने जो भी अभी तक सीखा है बस उसको अप्लाई कर दीजिए, तो हमारा सेंटेंस यहाँ पे करेक्ट बन जाएगा। तो यहाँ पे सबसे पहले आप the capital necessary को छोड़ दीजिए, आप केवल जो पी क्यू आर एस को देखिए। तो यहाँ पे पी में दिया है the workers और एस जो क्यू में दिया है टू स्टार्ट अ बिजनेस और एस में जो दिया है वेचर ऑफ ऑब्टेन्ड बाई। तो हमें ये चीज़ पता है बाई the workers होना चाहिए, क्योंकि जो श्रमिकों होता है, श्रमिकों के द्वारा कोई काम होता है तो बाई the workers होना चाहिए। तो यहाँ पे जो है हमें ये चीज़ पता चल गई है कि एस के बाद पी आना चाहिए, virtue of obtained by the workers होना चाहिए। तो हमें एस के बाद पी पता चल गया है। तो हमें ऑप्शन में भी चेक करना है कि एस के तुरंत बाद पी किस ऑप्शन में दिया है। तो एस के बाद पी इसमें नहीं दिया तो ये हमारा गलत हो गया है। बी ऑप्शन में दिया है एस के बाद पी, तो इसको अभी हम देखेंगे, चेक करेंगे। और एस के बाद इसमें जो है नहीं दिया है और इसमें भी एस के बाद पी नहीं दिया है, मतलब एस के बाद तुरंत पी मैंने बताया था, तो इसमें बीच में आर दिया है, तो इस वजह से ये हमारा गलत हो जाएगा। तो यहाँ पे जो है तीन ऑप्शन हमारे जब गलत हो गए हैं तो इसको हम सही कर सकते हैं और इसका जो है सेंटेंस का अर्थ भी हम निकाल सकते हैं।
तो यहाँ पे जो बी ऑप्शन दिया है, बी ऑप्शन के हिसाब से एक बार चेक कर लेते हैं। द कैपिटल नेसेसरी, फिर उसके बाद टू स्टार्ट अ बिजनेस, फिर उसके बाद जो है S virtue of obtained by the workers contributed. तो इस सेंटेंस का अर्थ भी सही निकल रहा है। तो यहाँ पे जो है इस सेंटेंस जो पूरा सेंटेंस हो जाएगा, the capital necessary to start a business virtue of obtained by the workers contributed, मतलब व्यवसाय शुरू करने के लिए आवश्यक पूंजी का योगदान श्रमिकों द्वारा प्राप्त किया गया, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। तो हमें सेंटेंस के अर्थ के अकॉर्डिंग भी और सेंटेंस के जो है आपको मैंने जि-, जिस हिसाब से मैंने आपको बताया है उसके हिसाब से बी ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number two, so far, P में दिया है रिपोर्ट्स एंड इन्वेस्टिगेशंस और क्यू में दिया है पब्लिश्ड आ मिक्सचर और आर में दिया है ऑफ आर्टिकल्स इंक्लूडिंग और द जर्नल हैज़ दिया है एस में। तो सबसे पहले आपको सो फार को छोड़ देना है, केवल आपको जो है पी क्यू आर एस में ये देखना है कि सब्जेक्ट कौन सा हमारा बन सकता है। तो ये पी तो हमारा अभी नहीं बन सकता है और ना क्यू बन सकता है ना तो आर बन सकता है, तो एस हमारा बन जाएगा। द जर्नल हैज़ के बाद जो हैज़ के बाद आएगी ये वर्ब की थर्ड फॉर्म आएगी जो कि दिया है क्यू में, तो यहाँ पे एस के बाद क्यू आना चाहिए, एस के बाद क्यू आना चाहिए। The journal has published a mixture, S के बाद क्यू किस ऑप्शन में दिया है, तो यहाँ पे नहीं दिया है, तो ये हमारा गलत हो जाएगा, ये हमारा हो नहीं सकता है, ये भी हमारा नहीं हो सकता है, ये भी हमारा नहीं हो सकता है। एस के बाद क्यू यहाँ दिया है तो इसको हम एक बार सही कर सकते हैं, इसको एक बार अर्थ के अकॉर्डिंग भी चेक करेंगे। तो यहाँ पे एस क्यू आर पी दिया है तो इसको एक बार चेक कर लेते हैं। So far the journal has published a mixture, फिर उसके बाद आर दिया है of articles including reports and investigations, तो ये हमारा करेक्ट हो जाएगा, इसका अर्थ भी सही निकल रहा है। तो इसको एक बार मैं चेक कर लेता हूँ। So far the journal has published a mixture of articles including reports and investigations, तो इसका जो अर्थ निकलेगा ये निकलेगा अब तक पत्रिका ने रिपोर्ट और जांच सहित लेखों का मिश्रण प्रकाशित किया है, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number third, then the women, P में दिया है लेमेंटिंग देयर एबिल डिजायर और क्यू में दिया है दैट हैड बॉट और आर में दिया है वेप्ट लाउडली और एस में जो दिया है दिस सोरो अपॉन देम, ये यहाँ पे काट दीजिए, ये डबल हो गया है तो इसको आप काट दीजिए। तो सबसे पहले पी क्यू आर एस को आप सीक्वेंस देख लीजिए। तो यहाँ पे देन द वोमेन लिखा है तो इसके बाद जो भी आएगा ये वर्ब आएगी। तो यहाँ पे हमें समझ में आ रहा है कि यहाँ पे एस तो नहीं आ सकता है और ना ही क्यू आ सकता है। तो यहाँ पे पी और आर में हमें चेक करना है। द वोमेन Wept loudly lamenting their evil desire, तो ये हमारा करेक्ट है। यहाँ पे सबसे पहले आर आना चाहिए, फिर उसके बाद पी आना चाहिए। हमें आर और पी ये देखना है, आर पी किस ऑप्शन में दिया है। तो आर के बाद तुरंत पी यहाँ नहीं दिया है, आर के बाद तुरंत पी यहाँ भी नहीं दिया है, आर के बाद यहाँ पी दिया है, इसको हम चेक करेंगे, और आर के बाद पी यहाँ पे भी नहीं दिया है। तो हमें केवल इसको ऑप्शन को सही कर सकते हैं। एक बार इसको अर्थ के अकॉर्डिंग भी देख लेते हैं। तो यहाँ पे आर के बाद दिया है पी, फिर इसके बाद क्यू, फिर इसके बाद एस। तो इसको हम एक बार अर्थ के अकॉर्डिंग चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे then the women wept loudly lamenting their evil desire, फिर इसके बाद क्यू दिया है that had brought this sorrow upon them, मतलब यहाँ पे सेंटेंस का ये निकल रहा है तब वे स्त्रियां अपनी उस दुष्ट अभिलाषा का विलाप करते हुए जोर जोर से रोने लगीं जिसने उन पर यह दुख लाद दिया था। इस सेंटेंस का अर्थ भी सही निकल रहा है। तो यहाँ पे जो है सी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number four, the master P में दिया है who was very loyal to him, फिर क्यू में दिया है पनिश द सर्वेंट, और आर में दिया है without giving any valid reason, और एस में जो दिया है when he left the work unfinished. तो इसमें आप लोग देख लीजिए सबसे पहले इसमें क्या होगा। तो the master के अकॉर्डिंग आपको ये चीज़ याद रखनी है जो मैं बता रहा हूँ, पहले कि सब्जेक्ट आना चाहिए फिर उसके बाद वर्ब आना चाहिए। तो यहाँ पे मैं अर्थ उसका जो है पहले देख लेता हूँ, उसका अर्थ क्या निकल सकता है। तो आप लोग सेंटेंस का अर्थ भी समझते जाइए। तो यहाँ पे the master के बाद जो भी आएगा, यहाँ पे आएगा पनिश द सर्वेंट, मतलब कि जो है मास्टर ने नौकर को डांटा, मतलब नौकर को पनिश किया। तो the master punish the servant, तो यहाँ पे क्यू से इसकी शुरुआत होगी। तो क्यू से इसकी शुरुआत होगी तो यहाँ पे जो है ये ऑप्शन हमारा गलत हो गया है और ये भी हमारा गलत हो गया है। केवल हमें दो ऑप्शन चेक करने हैं, ए और बी। तो यहाँ पे क्यू के बाद एस दिया है और क्यू के बाद पी दिया है। तो पहले हम क्यू के बाद एस चेक कर लेते हैं, पनिश्ड द सर्वेंट, फिर उसके बाद एस दिया है when he left the work unfinished, फिर उसके बाद पी दिया है हु वॉज वेरी लॉयल। तो ये भी हमारा ये ऑप्शन ये हमारा गलत हो जाएगा, इसका कोई अर्थ नहीं निकल रहा है। अब हमें इसको बी ऑप्शन को सही कर सकते हैं, नहीं तो इसका अर्थ भी हम एक बार चेक कर लेंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले जो दिया है the master punish the servant, फिर उसके बाद दिया है who was very loyal to him, मतलब जो मालिक ने, मतलब मास्टर ने उस नौकर को दंडित दंडित किया, मतलब the master punish the servant, मतलब मास्टर ने जो है उस नौकर को दंडित किया, who was very loyal to him, जो उसके प्रति बहुत वफादार था। यहाँ पे जो है इसका अर्थ निकल गया है पी का। अब उसके बाद देख लेते हैं एस को, when he left the work unfinished without giving any valid reason, मतलब जब उसने कोई वैध कारण बताए बिना काम अधूरा छोड़ दिया, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। तो इस सेंटेंस का मैं पूरा एक बार अर्थ बता देता हूँ। The master punish the servant, मतलब मास्टर ने उस नौकर को दंडित किया, who was very loyal to him, जो उनके प्रति बहुत वफादार था। और फिर उसके बाद when he left the work unfinished without giving any valid reason, तो यहाँ पे हमारा बी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number five, the grocer, P में दिया है did not listen to the protest of the customer, और क्यू में दिया है who was in the habit of being less, R में दिया है whom he had cheated with great audacity. तो ये हमें इस सेंटेंस से निकल के आ रहा है कि whom he had cheated with great audacity, तो आर के बाद एस तो होना ही चाहिए। यहाँ पे जो दिया है whom he had cheated with great audacity, इसका जो मतलब हो जाएगा जो है जिसे उसने बड़ी दुस्साहस से ठगा था, यहाँ पे इसका मतलब निकल रहा है। अब मैं ये ऊपर भी चेक कर लेता हूँ कि पी पहले आएगा या फिर क्यू पहले आएगा। तो यहाँ पे सेंटेंस के आपको थोड़ा सा अर्थ समझना है। तो यहाँ पे जो दिया है द ग्रोसर के बाद यहाँ पे जो है did not listen to the protest of the customer, ये तो नहीं हो सकता है। तो यहाँ पे एक बार क्यू को चेक करते हैं। The grocer who was who was in the habit of being less, तो यहाँ पे जो है ये सेंटेंस का मतलब सही निकल रहा है, मतलब कि जिस किराना दुकानदार को कम तोलने की आदत थी, did not listen to the protest of the customer, कि यहाँ पे जो है कि उसने उस उसने उस ग्राहक के विरोध को नहीं सुना, whom he was cheated with great audacity, जिसे उसने बड़ी दुस्साहस से ठगा था। इस सेंटेंस का जो निकल रहा है ये निकल रहा है सबसे पहले क्यू आएगा, फिर उसके बाद पी आएगा, फिर उसके बाद आर, फिर उसके बाद एस। ये किस में दिया है? तो इसका राइट ऑप्शन जो हो जाएगा Q P R S, Q P R S, ये हमारा केवल ए ऑप्शन में दिया है। तो यहाँ पे एक बार मैं इसको और जो है डिफाइन कर देता हूँ। The grocer who was in the habit of being less, मतलब जिस किराना दुकानदार को कम तोलने की आदत थी, did not listen to the protest of the customer, मतलब उसने उस ग्राहक के विरोध को नहीं सुना, whom he was he had cheated with great audacity, मतलब जिसे उसने बड़ी दुस्साहस से ठगा था। यहाँ पे जो है इसका ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा।
अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स जो है डेस्पाइट हैविंग के बाद क्या आएगा आप लोग पहले देख लीजिए। पी में दिया है no means to actively defend और फिर उसमें दिया है like claws and jaws they had, फिर उसमें दिया है eloped other equally effective deterrents, फिर उसमें दिया है देमसेल्व्स विद वेपन्स। तो इसमें जो है सबसे पहले आपको जो है इसमें डेस्पाइट हैविंग दिया है, डेस्पाइट हैविंग नो मीन्स ये हो सकता है, लेकिन इसको हमें पी क्यू आर एस को सबसे पहले इसमें चेक करेंगे, सबसे पहले इसमें क्या आना चाहिए। तो सबसे पहले क्वेश्चन नंबर सिक्स में आप ये देख लीजिए, यहाँ पे जो लिखा है देमसेल्व्स विद वेपन्स लाइक, तो यहाँ पे जो है देमसेल्व्स विद वेपन्स लाइक मतलब कि तो यहाँ पे जो है एस के बाद क्यू होना चाहिए, एस के बाद क्यू होना चाहिए। Themselves with weapons like claws and jaws मतलब कि पंजे और जबड़े ही दे हैव, दे हैव के बाद आना चाहिए फिर आर, तो यहाँ पे जो है क्यू के बाद आर आना चाहिए, तो सबसे पहले तो पी आना चाहिए। तो यहाँ पे ये हमारा सीक्वेंस करेक्ट हो गया है। तो सबसे पहले मैंने क्या दिमाग लगाया, तो इसमें आपको पी क्यू आर एस में सबसे पहले मैंने एस को पढ़ा यहाँ पे देमसेल्व्स विद वेपन्स, तो विद वेपन्स मतलब किस वेपन के साथ जाएगा वो, लाइक क्लॉज एंड जॉज मतलब पंजे और जबड़े जो हथियार होते हैं, पंजे और जबड़े के जो लाइक वेपन्स उसके जो हैं, तो यहाँ पे दे हैव, फिर उसके बाद हैव के बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म आना चाहिए, तो eloped other equally effective deterrents, तो यहाँ पे जो है आर आना चाहिए क्यू के बाद। तो सबसे पहले पी छूट गया है तो पी सबसे पहले आएगा, तो यहाँ पे एस क्यू आर सबसे पहले पी आ जाएगा। तो despite having no means to actively defend, फिर इसके बाद आएगा themselves with weapons like claws and jaws they had eloped other equally effective deterrents. तो यहाँ पे हमारा करेक्ट जो हो जाएगा ये हो जाएगा P S Q R. P S Q R किस ऑप्शन में दिया है, तो ये केवल हमारा बी ऑप्शन में दिया है, तो इसका जो है बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number seven, which may be easily overlooked, मतलब जिसे आसानी से अनदेखा किया जा सकता है, तो किसको अनदेखा किया जा सकता है इसका कोई पता नहीं है, तो ये पी से इसकी शुरुआत नहीं हो सकती है। Emphasising by contrast as aspect of truth, तो इसके भी शुरुआत नहीं हो सकती है, हमें आर और एस चेक करना है। इट्स पावर लाइज इन, फिर like most epigrams its power, तो इट्स पावर यहाँ दिया है तो यहाँ पे इसको हम काट देंगे, तो इसकी शुरुआत एस से होगी। तो यहाँ पे मैं एस से इसकी शुरुआत कर रहा हूँ, तो यहाँ पे जो है इट्स जो यहाँ पे दिया है इट्स पावर लाइज इन से इसकी शुरुआत नहीं हो सकती है। तो यहाँ पे सेंटेंस का सही अर्थ जो है ये निकलेगा एस से। तो लाइक मोस्ट एपिग्राम्स के बाद इट्स पावर लाइज इन, तो यहाँ पे जो है एस के बाद आर किस ऑप्शन में दिया है, तो यहाँ पे I S के बाद आर जो है ये दिया है केवल सी ऑप्शन में। तो इसको हम सही भी कर सकते हैं, एक बार इसको अर्थ के अकॉर्डिंग चेक भी कर लेते हैं। तो यहाँ पे जो दिया है एस आर क्यू पी, तो इसको एक बार चेक कर लेते हैं। तो like most epigrams its power lies in emphasising by contrast as aspect of truth which may be easily overlooked. तो यहाँ पे मैंने आपको बताया, तो यहाँ पे पी, यहाँ पे इसकी शुरुआत जो है एस से होगी और ख़त्म जो है फिनिश जो होगा ये पी से होगा। तो यहाँ पे इसका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इस सेंटेंस का जो मतलब होता है एपिग्राम्स होता है जो जिन कविताओं को पढ़ने में जो है मनोरंजन का भाव प्रकट हो। तो यहाँ पे जो है अधिकांश जो एपिग्राम्स होती हैं, जो कविताएं होती हैं, जो उनकी शक्ति जो होती है इसके विपरीत सत्य में एक पहलू पर जोर देने में निहित होती हैं जिसे अनदेखा नहीं किया जा सकता है। इस सेंटेंस का ये कुछ अर्थ निकल रहा है। तो यहाँ पे जो है इसका सी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर किया करें। यहाँ पे दिया है he has, फिर पी में दिया है while he was in a reverie, फिर इसके बाद फाउंड द बुक, फिर at the bus stop he lost. तो यहाँ पे सबसे पहले he has दिया है, तो he has के बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म आनी चाहिए जो कि क्यू में दिया है। तो सेंटेंस की शुरुआत जो है क्यू से होनी चाहिए। फिर उसके बाद हम चेक करते हैं तो क्यू से शुरुआत केवल ए में हो रहा है और बी में हो रहा है, तो ये हमारा गलत हो गया है, ये भी हमारा गलत हो गया है। हमें केवल ए और बी ऑप्शन चेक करना है। तो सबसे पहले हम ए को चेक करते हैं। तो सबसे पहले दिया है क्यू के बाद एस, तो he has found the book he lost, फिर उसके बाद R at the bus stop while he was in a reverie, reverie. तो यहाँ पे इसका करेक्ट जो हो जाएगा ये ए ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। एक बार बी को भी चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे दिया है क्यू के बाद आर, तो found the book at the bus stop, फिर इसके बाद एस्ट ही लॉस्ट, ये तो हमारा गलत हो जाएगा, ये हमारा बिल्कुल गलत हो जाएगा सेंटेंस के अर्थ के अकॉर्डिंग। तो यहाँ पे हमारा ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। He has found the book, he has found the book मतलब उसे वह किताब मिल गई है। कौन सी किताब मिल गई है? जो उसने बस स्टॉप पर खोई थी। तो यहाँ पे he lost at the bus stop, जो उसने बस स्टॉप पर खोई थी। तो यहाँ पे फिर उसके बाद जो दिया है while he was a reverie, तो यहाँ पे जो है जब वह एक जो है श्रद्धा में था, तो यहाँ पे इसका करेक्ट हो जाएगा ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा।
अगला जो क्वेश्चन है question number nine, more space for building new things and developing, we must have an open countryside. तो सबसे पहले इसमें जो है करेक्ट, इसमें सबसे पहले शुरुआत जो होगी ये आर से होगी। वी मस्ट हैव मतलब हमारे पास क्या होना चाहिए, वी मस्ट हैव हमारे पास क्या होना चाहिए, more space for building, for building मतलब कि हमारे पास जो है अधिक जगह होना चाहिए, जो है new things and developing an open countryside. तो कंट्री साइड जो होता है ये खुले ग्रामीण क्षेत्र होते हैं। तो सबसे पहले वी मस्ट हैव हमारे पास हमारे पास क्या होनी चाहिए, मोर स्पेस फॉर बिल्डिंग मतलब हमारे पास अधिक जगह होनी चाहिए, किसके लिए, new things and developing an open countryside, कि नई चीज़ों के निर्माण और खुले ग्रामीण इलाकों के विकास के लिए हमारे पास अधिक जगह होनी चाहिए। तो यहाँ पे इसका करेक्ट जो हो जाएगा आर, फिर इसके बाद पी, फिर इसके बाद क्यू, फिर इसके बाद एस। तो ये किस ऑप्शन में दिया है, तो हमारा ये है आर पी क्यू एस, ये हमारा डी ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा कि वी मस्ट हैव मतलब हमारे पास होनी चाहिए कि मोर स्पेस मतलब अधिक जगह होनी चाहिए, कि न्यू थिंग्स एंड डेवलपिंग मतलब जो है नई चीज़ों के निर्माण और जो है एन ओपन कंट्री साइड मतलब नई चीज़ों के निर्माण और खुले ग्रामीण इलाकों के विकास के लिए हमारे पास जो है अधिक जगह होनी चाहिए। तो यहाँ पे इसका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टेन जो दिया है, फिल्म्स पिक्चर्स एंड इवन के बाद फिर मेड दिया है, made of the relics for prosperity, फिर उसके बाद दिया है मिनिएचर मॉडल्स कैन बी, फिर इसके बाद interested in knowing about them. तो ये हमें सेंटेंस में थोड़ा सा ये लग रहा है कि interested in knowing at about them जो है ये सेंटेंस के लास्ट में आना चाहिए। तो यहाँ पे एक बार इसको चेक कर लेते हैं, films pictures and even miniature, तो हमें पी के बाद ये हमें नज़र आ रहा है, पी के बाद आर होना चाहिए। तो films pictures and even miniature, तो इवन मेड ऑफ तो हो नहीं सकता है, ना इंटरेस्टेड हो सकता है। तो हमें सबसे पहले पी लिखना है, फिर उसके बाद जो लिखना है आर लिखना है। Films pictures and even miniature models can be, can be के बाद क्या आएगा, फिर आएगा इंटरेस्टेड आएगा या फिर मेड ऑफ आएगा। तो अभी मैंने आपको क्या बताया, interested in knowing about them ये सेंटेंस के लास्ट में आना चाहिए। तो यहाँ पे हमारा क्यू हो जाएगा, फिर इसके बाद एस हो जाएगा। तो ये हमारा सीक्वेंस सही है। Films pictures and even miniature models can be made of the relics of for prosperity, interested in knowing about them. तो ये हमारा किस ऑप्शन में दिया है, P R Q S, P R Q S केवल डी ऑप्शन में दिया है, तो हमारा डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा।
अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवन दिया है कंटेंट that antiquity फिर सम पीपल हाउएवर, यहाँ पे दिया है for future generation should be preserved. तो सबसे पहले इसमें आपको ये याद रखना है कि यहाँ पे शुड बी कि शुड बी क्यों आया है, तो शुड बी प्रिजर्व्ड दिया है फॉर फ्यूचर जनरेशन, तो should be preserved for the future generation, तो एस के बाद आर आना चाहिए। तो यहाँ पे जो दिया है एस के बाद आर, ये किस ऑप्शन में दिया है एस के बाद आर, तो ये हमारा गलत हो जाएगा, ये हमारा सही हो सकता है, और ये हमारा एस के बाद आर ये भी गलत हो जाएगा, और ये भी हमारा गलत हो जाएगा। तो हमारा जो है बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। इसको एक बार चेक कर लेते हैं। सबसे पहले दिया है क्यू, फिर इसके बाद दिया है पी, तो यहाँ पे चेक कर लेते हैं। सबसे पहले Q, some people however contend that antiquity, फिर इसके बाद दिया है S should be preserved for future generation. तो यहाँ पे हमारा करेक्ट जो हो जाएगा ये हमारा सीक्वेंस हो जाएगा क्यू पी एस आर, ये हमारा जो है केवल बी ऑप्शन में दिया है, तो हमारा जो यहाँ पे बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। इस सेंटेंस का जो मतलब हो जाएगा, हालांकि कुछ लोग कुछ लोग इस बात से संतुष्ट हैं, तो यहाँ पे some people however contend that antiquity should be preserved for future generation, मतलब हालांकि कुछ लोग इस बात से संतुष्ट हैं कि आने वाली पीढ़ी के लिए पुरातनता पुरातनता को सुरक्षित किया जाना चाहिए। यहाँ पे इस सेंटेंस का अर्थ हो जाएगा, तो यहाँ पे हमारा बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number twelve, even so much of, फिर इसके बाद क्यू में दिया है only being used in a few countries this extra power is. तो सबसे पहले हमें पी क्यू आर एस में देख लेना है कि कौन सा हो सकता है। तो यहाँ पे दिस एक्स्ट्रा पावर इज के बाद हो सकता है, आर तो हो नहीं सकता है और ना ही पी हो सकता है। तो हमें ये पता चल गया है this extra power is only being used in. तो यहाँ पे हमें जो है ये पता चल गया है कि एस के बाद क्यू होना चाहिए। तो एस के बाद क्यू किस ऑप्शन में दिया है, तो यहाँ पे ये ऑप्शन में दिया है, ये हमारा गलत हो जाएगा, इसमें भी हमारा गलत हो जाएगा और ये भी दिया है। तो हमें केवल ए ऑप्शन और डी ऑप्शन चेक करना है, क्योंकि हमें ये पता चल गया है दिस एक्स्ट्रा पावर इज के बाद आएगा, ये आएगा ओनली बीइंग यूज्ड इन। तो यहाँ पे जो है used in a few countries, तो ये हमारा हो सकता है। तो इसको एक बार चेक कर लेते हैं। तो सबसे पहले शुरुआत हो रही है पी से, तो even so much of this extra power is only being used in a few countries, तो ये हमें लग रहा है कि सही हो सकता है। एक बार इसको भी चेक कर लेते हैं डी ऑप्शन को। सबसे पहले शुरुआत हो रही है आ फ्यू कंट्रीज़, फिर उसके बाद दिस एक्स्ट्रा पावर इज, ये तो हमारा कुछ सही नहीं लग रहा है, तो ये हमारा गलत हो जाएगा। तो केवल हमारा जो है ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। इसको एक बार अर्थ के अकॉर्डिंग भी देख लेते हैं। तो सबसे पहले इसमें दिया है पी, पी दिया है, फिर इसके बाद एस दिया है, फिर क्यू दिया है, फिर आर दिया है। एक बार इसको चेक कर लेते हैं। सबसे पहले दिया है P, even so Even so much of, even so much of, फिर उसके बाद दिया है this extra power is only being used in a few countries, मतलब फिर भी इस अतिरिक्त पावर का अधिकांश उपयोग जो है केवल कुछ ही देश, कुछ देशों में ही किया जा रहा है। तो यहाँ पे आ फ्यू कंट्रीज ये लास्ट में होना चाहिए, तो यहाँ पे इसका करेक्ट जो हो जाएगा ये हो जाएगा इसका ए ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 13, आ हंड्रेड ईयर्स एगो, फिर दिया है used about 24 times as much power as it did today the world as a, वहाँ पे गलत है थोड़ा सा, यहाँ पे होल कर लीजिए आप लोग, यहाँ पे जो है होल लिखा है आप लोग देख लीजिए इसको। तो यहाँ पे सेंटेंस की शुरुआत जो है ये पी से होगी या फिर क्यू से या फिर आर से या फिर एस से। तो सबसे पहले आप समझ लीजिए a hundred year ago, hundred years ago, ये तो है एगो जो दिया है ये सेंटेंस के हमेशा लास्ट में आता है, तो इससे सेंटेंस की शुरुआत नहीं हो सकती है। तो पी को हम लिख देते हैं, इसको कभी भी लास्ट में यूज़ करेंगे या फिर बीच में यूज़ होगा, ये शुरुआत में कभी भी यूज़ नहीं हो सकता है। और क्यू यूज़ होगा नहीं क्योंकि यहाँ पे यूज्ड से शुरुआत हो रही है, तो यहाँ पे जो है पी क्यू तो हो नहीं सकता है, केवल हमें आर ऑप्शन चेक करना है और एस, और आर और एस किस ऑप्शन में दिया है तो ये हमारा गलत हो जाएगा, ये भी हमारा गलत हो जाएगा। केवल हमें दो ऑप्शन चेक करने हैं, एस के बाद आर दिया है, यहाँ एस के बाद क्यू दिया है। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं today the world as a whole, फिर इसके बाद दिया है आर, तो यहाँ पे आर को भी एक बार चेक कर लेते हैं, पावर एज it did, फिर इसके बाद दिया है क्यू यूज्ड, तो डिड के बाद यूज्ड नहीं हो सकता है, यहाँ पे यूज होना चाहिए था, क्योंकि जब वर्ब की डिड आ जाती है, वर्ब जब did use होता है तो वर्ब की हमेशा फर्स्ट फॉर्म होती है, ना कि सेकंड फॉर्म या थर्ड फॉर्म। तो यहाँ पे डिड के बाद यूज्ड नहीं होना चाहिए, तो यहाँ पे जो है ये हमारा गलत हो जाएगा। इसको हम एकदम सही कर सकते हैं क्योंकि हमें दो ऑप्शन तो पहले ही गलत हो गए थे मेरे, तो इसको भी हमने गलत कर दिया है, तो केवल हमें सी ऑप्शन बचा है, तो ये हमारा करेक्ट हो जाएगा। इसको एक बार चेक कर लेते हैं, सी ऑप्शन को एक बार चेक कर लेते हैं। यहाँ पे लिखा है होल, आप देख लीजिए यहाँ पे जो है होल लिखा है, तो यहाँ पे जो है सबसे पहले एस होगा कि today the world as whole, फिर इसके बाद दिया है Q used about 24 times as much, फिर इसके बाद दिया है power as it did a hundred years ago. तो ये हमारा करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन इसका सी करेक्ट हो जाएगा। इस सेंटेंस का जो मतलब हो जाएगा, जो आज पूरी दुनिया, आज पूरी दुनिया ने 100 साल पहले की तुलना में लगभग 24 गुना अधिक बिजली का इस्तेमाल किया, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा।
अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन जो है, इसमें दिया है when forest is, फिर दिया है और प्रोटेक्ट द सॉइल, फिर दिया है लेफ्ट टू क्रिएट, फिर इसमें दिया है cut down, cut down there is nothing. तो इसमें सबसे पहले आप देख लीजिए सेंटेंस की शुरुआत कहाँ से होगी। तो सेंटेंस की शुरुआत जो है क्यू से नहीं हो सकती है, ना ही आर से हो सकती है और ना ही एस से हो सकती है। तो केवल हमें पी से शुरुआत इसकी करनी है। तो ये हमें पता चल गया है शुरुआत केवल पी से हो सकती है। तो हमें जो है ये दो ऑप्शन हमें गलत कर देने हैं, केवल हमें दो ऑप्शन चेक करने हैं क्योंकि सेंटेंस की शुरुआत जो है ये हम पी से कर रहे हैं। तो when forest is, तो इज़ के बाद जो आएगा ये लेफ्ट नहीं हो सकता है। यहाँ पे जो आर दिया है ये लेफ्ट नहीं हो सकता है क्योंकि इज़ के बाद कभी भी वर्ब की सेकंड फॉर्म या थर्ड फॉर्म नहीं आती है, तो हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आपको यूज़ करना है। तो यहाँ पे when forest is cut down there is nothing, फिर इसके बाद जो दिया है लेफ्ट टू क्रिएट और प्रोटेक्ट द सॉइल, तो यहाँ पे ये हमारा गलत हो जाएगा क्योंकि इज़ के बाद कभी भी लेफ्ट नहीं आ सकता है, हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म यहाँ पे यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे कट डाउन दिया है तो हमारा जो है केवल ए ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, पी एस आर क्यू ये हमारा करेक्ट हो जाएगा। तो इस सेंटेंस का जो मतलब निकलेगा ये निकलेगा, इसको भी एक बार पढ़ देता हूँ मैं कि when forest is cut down there is nothing, फिर इसके बाद दिया है लेफ्ट टू क्रिएट और प्रोटेक्ट द सॉइल, मतलब कि इस सेंटेंस का जो मतलब हो जाएगा जब जंगल काट दिए जाते हैं तो मिट्टी बनाने या फिर उसकी रक्षा करने के लिए कुछ भी नहीं बचा होता है, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर किया करें। इसमें दिया है it has to be cut carefully, मतलब कि इसे सावधानी से काटना होगा। फिर इसके बाद दिया है and a home for wild life, waters protection recreation, it forest is to supply timber. तो यहाँ पे शुरुआत सेंटेंस की जो होगी ये एस से होगी क्योंकि यहाँ पे जो है इसे सावधानी से काटना होगा, तो ये तो इसमें शुरुआत में नहीं हो सकता है। तो यहाँ पे इसकी शुरुआत जो होगी ये होगी it forest is to supply timber, मतलब यदि जंगल को लकड़ी, तो यहाँ पे दिया है इफ़ यदि forest is to supply timber, यदि जंगल को लकड़ी, फिर इसके बाद दिया है इसके बाद आर होना चाहिए, तो यहाँ पे जो है कॉमा दिया है, फिर इसके बाद यहाँ कॉमा दिया है, यहाँ पे कॉमा दिया है वाटर्स प्रोटेक्शन, फिर इसके बाद कॉमा दिया है recreation and a home for wild life, फिर इसके बाद आना चाहिए क्या क्यू, फिर लास्ट में आना चाहिए P. It has to be cut carefully, मतलब यदि जंगल को लकड़ी, जल संभर, संरक्षण, मनोरंजन और वन्य जीवन के लिए एक घर की आपूर्ति करना है तो इसे सावधानी से काटना होगा। इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा, तो इसका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा।
अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन जो दिया है, यहाँ पे दिया है low lying areas before flooding unchecked to the valley फिर रन वाटर कैन रश। तो यहाँ पे सेंटेंस की शुरुआत जो है ये एस से होगी। एस से क्यों होगी? क्योंकि यहाँ पे जो दिया है रेन वाटर कैन रश, तो यहाँ पे जो है सेंटेंस की शुरुआत जो है एस से होना चाहिए। यहाँ पे जो इस सेंटेंस का ये मतलब हो जाएगा कि जो बारिश का पानी है, जो रेन रेन वाटर है, कैन रश के बाद क्या आएगा, फिर इसके बाद आएगा कि अनचेक्ड टू द वैली, तो यहाँ पे आर होना चाहिए कि यहाँ पे जो है आर होना चाहिए। फिर इसके बाद जो है before flooding low lying areas, तो यहाँ पे जो है फ्लडिंग लो लाइंग एरियाज, ये हमारा यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा क्यू पी। तो यहाँ पे एस आर क्यू पी किस ऑप्शन में दिया है, S R S R Q P, S R Q P यहाँ पे जो है केवल बी ऑप्शन में दिया है। इस सेंटेंस का मतलब जो हो जाएगा कि निचले इलाकों में बाढ़ के कारण बारिश का पानी जो है घाटी में पहुंच सकता है। इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा जो यहाँ पे दिया है रेन वाटर कैन रश, मतलब जो बारिश का पानी है अनचेक्ड टू द वैली, मतलब कि घाटी में पहुंच सकता है। कहाँ पहुंच सकता है? बिफोर फ्लडिंग, मतलब कहाँ बाढ़ का बाढ़ का कारण बन सकता है, लो लाइंग एरियाज मतलब निचले इलाकों में। तो यहाँ पे जो है इसका बी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number seventeen, they chopped wood and mowed the job so rapidly seem attractive. तो इसमें सबसे पहले इसकी शुरुआत जो है ये पी से होनी चाहिए क्योंकि यहाँ पे सब्जेक्ट दिया है। तो यहाँ पे दे दे से शुरुआत इसकी होगी, दे चॉप्ड वुड, तो यहाँ पे सबसे पहले पी होनी चाहिए, फिर उसके बाद and mowed mowed the job, तो यहाँ पे फिर उसके बाद क्यू होना चाहिए, सीम अट्रैक्टिव सो रैपिडली, तो यहाँ पे एस, फिर यहाँ पे आर होना चाहिए। ये किस ऑप्शन में दिया है? तो ये केवल दिया है यहाँ पे ये पी क्यू एस आर, तो यहाँ पे थोड़ा सा मिस्टेक है, आप लोग सही कर लीजिए, पी क्यू एस आर यहाँ पे आप लोग सही कर लीजिए, ये ऑप्शन में मिस्टेक है। तो यहाँ पे बी ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा, पी क्यू एस आर हमारा करेक्ट हो जाएगा। इस सेंटेंस का जो मतलब हो जाएगा ये हो जाएगा क्या, उन्होंने जो है लकड़ी काट ली और काम को इतना तेज़ी से आकर्षक बना दिया। इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। रैपिडली मतलब होता है कि बहुत तेज़ी से। अगर आपकी कोई एग्ज़ाम है जो कि दस दिन बाद है तो आपकी जो स्टडी होगी बहुत तेज़ी से होगी, मतलब धुआंधार होगी। तो रैपिडली मतलब होता है धुआंधार या फिर बहुत तेज़ी से। तो यहाँ पे सेंटेंस का मतलब हो जाएगा दे चॉप्ड वुड, मतलब उन्होंने लकड़ी काट ली और और एंड दिया है मोर द जॉब, more the job, काम को इतनी तेज़ी से सो रैप में यहाँ पे सीम अट्रैक्टिव सो रैपिडली, काम को इतनी तेज़ी से आकर्षक बना दिया। तो यहाँ पे जो है बी ऑप्शन हमारा करेक्ट हो जाएगा। P Q S R option में थोड़ा सा मिस्टेक है, आप लोग सही कर लीजिएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number eighteen, he became when man is relieved a little creator from the battle for physical safety. तो सबसे पहले यहाँ पे देख लीजिए, he became a little creator, ये सेंटेंस बिल्कुल सही है। He became a little creator मतलब यहाँ पे क्या हो जाएगा, वह एक छोटा वह एक छोटा सा क्रिएटर बन जाता है, यहाँ पे इसका मतलब हो जाएगा। तो पी के तुरंत बाद क्या आना चाहिए, यहाँ पे आर होना चाहिए। He became a little creator, तो यहाँ पे पी के बाद तुरंत आर किस ऑप्शन में दिया है, पी के बाद तुरंत आर यहाँ पे दिया है और पी के बाद यहाँ एस दिया है तो गलत हो जाएगा। और यहाँ पे भी पी के बाद आर दिया है और यहाँ पे भी ये गलत हो जाएगा। केवल हमें दो ऑप्शन चेक करने हैं, यहाँ पे Q S P R, Q S P R, यहाँ पे दोनों सेम ऑप्शन है, यहाँ पे दोनों ऑप्शन सेम है, तो दोनों में से किसी एक ऑप्शन को आप सही कर सकते हैं। यहाँ पे दिया है सबसे पहले क्यू एस, क्यू एस दिया है, फिर उसके बाद पी आर दिया है, तो यहाँ पे क्यू से शुरुआत होगी, ये तो सही है। व्हेन मैन इज रिलाइव्ड, क्योंकि यहाँ पे जो है व्हेन मैन मतलब यहाँ पे क्या हो जाएगा कि जब मनुष्य जो है is relieved from the battle for physical safety, मतलब जब मनुष्य शारीरिक सुरक्षा की लड़ाई से मुक्त होता है तो वह जो है एक छोटा क्रिएटर बन जाता है। यहाँ पे सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। तो इस, इस हिसाब से हमारा ए ऑप्शन या फिर सी ऑप्शन दोनों में से किसी एक को आप सही कर सकते हैं, क्योंकि दोनों ऑप्शन जो हैं सेम हैं, तो इसमें दोनों में से आप एक सही कर सकते हैं। क्यू एस पी आर हमारा करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number nineteen, when taking to talk down the फिर in the season a coach tends to a reporter yearly abilities of his new man. तो यहाँ पे न्यू मैन इसको आप हटा दीजिए, तो यहाँ पे न्यू मैन यहाँ पे ऑप्शन में दिया है, तो यहाँ पे इसको हटा दीजिएगा। तो यहाँ पे आप लोग सोच लीजिए सबसे पहले क्या होगा। तो सबसे पहले आप पी को देखिए ध्यान से, टू टॉक डाउन द, फिर द दिया है, तो क्यू से पहले द नहीं आ सकता है और ना ही आर से पहले द आ सकता है। केवल एस जो है एबिलिटी से पहले, एबिलिटीज़ से पहले जो है द आ सकता है, तो पी के तुरंत बाद जो है एस होना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे जो पी में दिया है द, ये जो है क्यू से पहले नहीं हो सकता है द, ना कि आर से पहले हो सकता है, क्योंकि यहाँ पे जो इन और टू जो है प्रपोजिशन दिया है और प्रपोजिशन से पहले से आर्टिकल नहीं आता है। तो यहाँ पे सबसे पहले जो है पी के बाद एस आपको ढूंढना है। तो पी के बाद एस किस ऑप्शन में दिया है, ए में दिया है, ये हमारा गलत हो जाएगा, ये भी हमारा गलत हो जाएगा, ये भी हमारा गलत हो जाएगा। तो यहाँ पे जो हम ए को सही कर सकते हैं, पी के बाद एस किस ऑप्शन में दिया था, तो केवल यहाँ पे दिया है ए ऑप्शन में। तो इसको एक बार चेक कर लेते हैं, इसको एक बार चेक कर लेते हैं। सबसे पहले दिया है व्हेन टेकिंग, फिर दिया है यहाँ पे दिया है R to a reporter yearly, फिर इसके बाद दिया है क्यू, तो in the season a coach tends, फिर दिया है P to talk down the abilities of his new man. तो यहाँ पे सेंटेंस का मतलब जो हो जाएगा कि सीजन की शुरुआत में एक रिपोर्टर के पास ले जाने पर एक कोच अपने नए आदमी की क्षमताओं के बारे में बात करता है, इस सेंटेंस का मतलब हो जाएगा। तो यहाँ पे इसका ए ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है question number twenty, evolved in South India और the Nadu's by early medieval times autonomous peasant region. तो इसकी शुरुआत जो है यहाँ से होगी, ऑटोनोमस पीजेंट रीजन और the Nadu's evolved in South India by early medieval times. तो यहाँ पे इसकी शुरुआत एस से होगी, फिर उसके बाद क्यू होगा, फिर उसके बाद पी होगा, फिर उसके बाद जो है आर होगा। तो यहाँ पे ये सीक्वेंस आप लोग देख लीजिए। तो यहाँ पे इसका डी ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ऑटोनोमस पीजेंट रीजन और द नोडस के बाद आएगी वर्ब की जो है ये second form evolved in South India by early medieval times. तो यहाँ पे इसका जो है डी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, इसका आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में बताना है एकदम सही। Thank you friends, अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर किया करें। अगर आप चैनल पे पहले आप विजिट किए चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं न्यू वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।